दोस्तों, बिहार में तेजस्वी यादव की 10 दिनों की रैली की शुरुआत की गई है, जिसमें जनता से संवाद किया जाएगा। जनता के बीच तेजस्वी यादव पहुंचेंगे, जिसकी शुरुआत आज से कर दी गई है। जैसा कि मैंने पहले वाले वीडियो में आपको बताया है कि इसकी शुरुआत जो है बिहार के मुजफ्फरपुर से किया गया और वहां पर जन का जो आशीर्वाद था वो जबरदस्त तरीके से तेजस्वी यादव को मिलता हुआ नजर आया। लाखों की भीड़, जी हाँ, लाखों की भीड़। और ये यात्रा 10 दिनों तक कई राज्यों में जाएगी, जिसमें तेजस्वी यादव खुद शामिल होंगे और लोगों से बातचीत करेंगे। लेकिन इससे पहले आपको बता दूं कि आज तेजस्वी यादव को देखने के लिए जो भीड़ उमड़ी, जो जनता आ गई बिहार की, वो ऐसी आई दोस्तों कि अफरा तफरी का माहौल मच गया। जी हाँ, तेजस्वी यादव की रैली में भगदड़ मच गया, यहाँ तक कि मंच भी टूट गया है। इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको दे दें कि तेजस्वी यादव सीतामढ़ी पहुंचे थे और वहां पर मंच टूट गया है। अमर उजाला के हवाले से खबर निकलकर सामने आ रही है कि तेजस्वी यादव के पहुंचने से पहले सीतामढ़ी में टूटा मंच, अफरा तफरी मची, जानिए क्या चल रहा है। दरअसल दोस्तों, बिहार विधानसभा बजट सत्र का आज पांचवा दिन है। विपक्ष के नेता और पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव अपनी जन विश्वास यात्रा जो है बिहार से शुरू कर रहे हैं। अपराध को लेकर सत्ता पक्ष में भी गतिरोध है और साथ में मंत्रिमंडल विस्तार की भी सुगबुगाहट है। अभी तक मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हुआ है। भारतीय जनता पार्टी और जदयू के अंदर इस पूरे मामले को लेकर सुगबुगाहट है, क्योंकि जदयू के विधायक जो हैं अपने खुद के नेता नीतीश कुमार से काफी नाराज चल रहे हैं। जिस तरीके की नीतीश कुमार ने हरकत की है, उससे कहीं ना कहीं उनके खुद के खेमे में भी हलचल मची हुई है और BJP तो भरोसा जता नहीं पा रही है। सरकार भले ही बन गई है, लेकिन BJP जो है वो नीतीश कुमार पर विश्वास नहीं जता पा रही है। जिसको लेकर आपको बता दें कि बिहार विधानसभा में राजद और भाजपा विधायकों के बीच जमकर नोकझोंक हुआ। इसके बाद राजद विधायक वेल में आकर हंगामा करने लगे, लेकिन देखते ही देखते आपको बता दें कि यह हंगामा इतना ज्यादा हो गया कि कुछ देर के बाद सदन से आरजेडी के विधायक जो है वो वॉकआउट करते हुए नजर आए। और दूसरी तरफ तेजस्वी यादव जो है बिहार की जनता से हर राज्य में जाते हुए नजर आ रहे हैं, मिलते हुए नजर आ रहे हैं, संवाद करते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन उसके बाद आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर से सीतामढ़ी की ओर कूच करने वाली ये यात्रा, विश्वास यात्रा जो है वो अचानक से मंच तेजस्वी यादव का टूट गया। मंच टूटते ही वहां पर जबरदस्त तरीके का भागा दौड़ी मच गया, अफरा तफरी का माहौल जो है वो देखने को मिला। मंच पर मौजूद कुछ राजद कार्यकर्ता जो है वो चोटिल हो गए। तेजस्वी यादव के कार्यक्रम में पहुंचने से थोड़ी देर पहले ये हादसा बताया जा रहा है कि कैसे जो है हादसा हो गया। यहाँ पर लोग जो है बहुत ज्यादा आ गए थे, हद से ज्यादा लोग आ गए थे, जिस वजह से ये मंच टूट गया। मंच पर जो लोग चढ़ गए थे, इस वजह से वहां पर अफरा तफरी का माहौल देखने को मिला, जो अब काफी तेजी से सुर्खियां बटोर रहा है। साथ ही आपको ये भी बता दें दोस्तों, तेजस्वी यादव लगातार अपनी यात्रा की जो तस्वीरें हैं वो साझा कर रहे हैं और क्या कुछ इस यात्रा को लेकर कह रहे हैं सबसे पहले मैं आपको तेजस्वी यादव का वो ट्वीट दिखाना चाहूँगी कि तेजस्वी यादव ने अपनी यात्रा में शामिल होने के बाद क्या कुछ ट्वीट किया है। अपने सर पर, जी हाँ, अपने सर पर जो है साफा बांध लिया है पगड़ी टाइप का, और वो लिख रहे हैं कि मेरे मालिकों, आपके मान सम्मान और स्वाभिमान का हमेशा ख्याल रख सकूं, ये विश्वास और भरोसा देता हूं। सीतामढ़ी में उमड़े जन सैलाब की हार्दिक अभिनंदन। आप खुद तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि सीतामढ़ी में किस कदर जो है लोग उमड़ पड़े हैं। आप दूसरे मीडिया और तमाम गोदी चैनल्स पर क्या जाकर देखेंगे, क्योंकि विपक्षी दलों के नेताओं को तो कवरेज मिलता नहीं है, लेकिन आप खुद देखिए तेजस्वी यादव ने ये ट्वीट किया है और इस ट्वीट में कितनी भीड़ नजर आ रही है। इस वीडियो के अंदर इतने लाख लोग नजर आ रहे हैं, जिससे साफ तौर पर अंदाजा लगाया जा सकता है कि अफरा तफरी तो लाजिम है कि कैसे अफरा तफरी का माहौल इस जगह पर देखने को मिला होगा। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।